नमस्कार मैं हूँ प्रदीप रागव निकला हुवा पेट या फिर थुल्थुला पेट भला किसे अच्छा लगता है पेट की चर्वी तो हर कोई कम करना चाहता है लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आखिर इसे कम कैसे किया जाए अगर आप भी अपने एक्स्टा वेट से छुटकरा पाना चाहते हैं तो इस वीडियो में आज मैं आपको बहुती आसान सा तरीका बताने जा रहा हूँ इसके लिए आपको ना तो सुबह उटकर मीलो दौर लगानी है और ना ही जिम में घंटो पसीने बहाना है आपको बस अपने सुबह नास्ते में बदलाव करना है वैसे बहुत से लोग तो ओफिस जाने की जल्दी में या फ़िस बहुत देर से उठने के चक्कर में नास्ता करते ही नहीं है जो कि स्वास्ते के लिए बहुत ही नुकसान दे है खेर ये एक अलग विशे है मैं बात कर रहा था कि आपको सुभ़ नाश्ते में बस कुछ हेल्दी स्प्राउट्स यानि अंकुरित डाले या अनाज लेने हैं तो आईए आपको बताते हैं ऐसे पांच अंकुरित अनाज या दालों के बारे में जो सुभ़ सुभ़ आपकी एनरजी का लेवल तो बढ़ाते ही हैं साथ ही वजन नेंतरित रखने और कम करने में लाद दैक होते हैं सबसे पहले बात करते हैं अंकुरित राजमा की नाश्ते में अंकुरित राजमा लेने के कई फाइदे हैं राजमा में प्रोटीन की अच्छी खासी मात्रा पाय जाती है और जब इसे अंकुरित किया जाता है तो इसमें फाइबर भी बढ़ जाता है जो की वजन कंट्रॉल करने में काफी फाइदे मंद है क्योंकि इसमें प्रोटीन काफी अच्छी मात्रा में पाये जाता है इसलिए इसे खाने के बाद पेट काफी समय तक भरा भरा रहता है और हार्मोन्स को बैलेंस रखते हुए थाइराइड में वजन बढ़ने से रोकता है बाजरा भी अंकुरित कर खाये जा सकता है इसके बारे में बहुत ही कम लोगों ने सुनाओगा लेकिन अंकुरित बाजरा खाने के अलगी फायदे है यह ना केवल पाचन तंत्र को ठीक रखता है बलकि इसका फाइवर वेट लॉस यानि वजन कम करने की प्रक्रिया में तेज मन्द होता है अंकुरित मूम डाल अंकुरित मूम केलोरी में कम मगर सुपाचे प्रोटीन है और इसमें अगुलंशील फाइबर और बायवयक्टिव योगिक भी होते हैं जो वजन कम करने में काफी लाबकारी होते हैं इसलिए वेट लॉस करने के लिए नाश्ते में इसका सेवन बहुत ही उपयोगी होता है अंकुरित चना और रागी दोनों ही मोटे अनाज में आते हैं ये मेटाबलिजम तेज करते हैं और कभज की समस्या दूर करते हैं सुबह नाश्ते में इने खाने से पेट भरसा जाता है जिससे दिन का बाकी भोजन भी आप संतुलित मात् ब्रेसिल्स स्प्राउट्स सुबह सुबह स्प्राउट्स खाने से नाकेवल आपका पाचन तंत्र सही रहेगा बलकि आपका वजन भी कंट्रॉल हो जाएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए देखते रहिए जी डिजीटल